गुड मॉर्निंग फ्रेंड, जय Shri Krishna. Welcome back to my channel bittu ki rasoi. आज हम बनाएँगे आपके लिए पाव भाजी, जो कि खाने में बहुत ही यम्मी टेस्टी लगने वाला है फ्रेंड्स। देखिए मार्केट जैसा पाव भाजी बनाएँगे। आप सभी को हैप्पी मकर संक्रांति। मकर संक्रांति में मेरे घर में पाव भाजी बनी थी तो उसकी रेसिपी मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। तो बिना देर किए फटाफट से हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने खूब सारी वेजिटेबल्स लिए हैं, ये देखिए, और इसे हम इस तरह से कट करेंगे। जो भी वेजिटेबल्स हैं आप वो सब ले सकते हैं। मैंने लिया पोटैटो, ओनियन, कैप्सिकम, कैबेज और जो भी वेजिटेबल्स आपके पास हैं घर पे, आप उसका बहुत ही सिंपल तरीके से और कम इंग्रेडिएंट्स में आप पाव भाजी रेडी कर सकते हैं। आपको जब भी कुछ अच्छा खाने का मन करे तो आप फटाफट से पाव भाजी बनाइए, बहुत ही सिंपल तरीके से फ्रेंड। जितने वेजिटेबल्स हैं इस तरह से कट कर लेंगे पहले आप। जो भी रेसिपी बनाती हूँ फ्रेंड्स, बहुत ही प्यार से बनाती हूँ मैं आप लोगों के लिए। आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताया करिए कि मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगती है। मेरी रेसिपी आप लोगों को अच्छी नहीं लगेगी तो मैं वन वीक तक के वीडियो नहीं डालूँगी। फ्रेंड्स, पूरी वेजिटेबल्स कट हो चुकी है हमारी। इसे हमें दो तीन पानी में अच्छे से हमें वॉश करना है। बीट भी डालेंगे, इससे पाव भाजी में कलर बहुत अच्छा आता है, टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। फ्रेंड्स, हमारे पूरे वेजिटेबल्स अच्छे से कट हो चुके हैं और इसे मैं दो तीन पानी में अच्छे से वॉश करने के बाद इसे हमें कुकर में थोड़ा सा पानी डालना है, थोड़ा सा सॉल्ट डालना है और दो तीन सीटी लेना है। ये देखिए, अब हम फ्राई पैन कढ़ैया चढ़ाएँगे और इसमें हमने हाफ बटर डाल दिया है। थोड़ा सा हम इसमें ऑयल भी ऐड करेंगे, ऑयल टू स्पून जैसा डालना है। अब हम इसमें लगाएँगे देसी तड़का, जीरा डालेंगे। ये मैंने प्याज चॉप करके, ओनियन चॉप करके रखा था, वो डालेंगे। कैप्सिकम, ग्रीन कैप्सिकम डालेंगे, ग्रीन शिमला मिर्च, येलो कैप्सिकम शिमला मिर्च एंड रेड कैप्सिकम शिमला मिर्च डालेंगे। और इसमें टू टमाटो हम बारीक चॉप करके डाल देंगे और इसे हमें अच्छे से दो मिनट तक के अच्छे से पकाना है।
और इसमें मैंने हाफ़ बटर जो बचा हुआ था वो भी इसमें ऐड कर दिया। अब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट चॉप करके उसे ऐड करेंगे। और इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। थोड़ा सा मैं इसमें two spoon, three spoon pavbhajima डाल रही हूँ। थ्री स्पून डाली हूँ। देखिए कलर कितना अच्छा आया। और इसे हमें बहुत देर तक के अच्छे से हमें भूनना है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। जो हमने वेजिस बॉईल करी थी वो अब हम इसमें ऐड कर दिए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, बॉईल होने के बाद और हम इसमें वन स्पून सॉल्ट डालेंगे। सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। Half spoon turmeric powder and थोड़ा सा गरम मसाला एंड थोड़ा सा धनिया पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से हमें बॉईल होने देना। थोड़ा सा हम इसमें pavbhaji masala फिर से ऐड करेंगे और इसे हमें दो मिनट तक के ऐसे अच्छे से पकाना है। ये देखिए, और इसे हमें मैश करना है क्योंकि सब्जी मैंने बॉयल ही डाल दिए थे। आप चाहें तो आपको सब्जी को जार में उसकी प्यूरी पेस्ट बनाकर भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, बट मैंने इसका पेस्ट नहीं बनाया है, डायरेक्ट बॉयल वेजिटेबल्स को मैंने इस पर डाल दिया है। अब हम इसमें रेड चिली डालेंगे। रेड चिली आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा डाल सकते हैं। धनिया पत्ती, कोरिएंडर लीफ, और इसे हमें दो मिनट तक के अच्छे से पकाना। देखिए हमारी पाव भाजी सुपर यम्मी से बन चुकी है। अब हम फ्राई पैन लेंगे, तवा लेंगे, उसमें हम बटर लगाएँगे, pavbhajima डालेंगे और ब्रेड को बटर से चारों तरफ से सेकेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही यम्मी टेस्टी रेसिपी बनाई है मैंने। आपको मेरी पाव भाजी कैसी लगती है आप बताइएगा। आप, मैं जो भी रेसिपी बनाती हूँ फ्रेंड्स बहुत ही प्यार से बनाती हूँ। आप मेरी रेसिपी ट्राई किया करिए और बताया करिए कमेंट करके कि मुझे आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगी फ्रेंड्स। अब हम इस तरह से सुपर यम्मी सी पाव भाजी खाएँगे और आप मुझे कमेंट करके बताना कि मैंने पाव भाजी कैसी बनाई है। फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलना। Thank you, thank you for watching. Bye bye friends.